स्वागत है जम्मू जन के Udaan IAS Administrative Academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। हमारे द्वारा जो मेंस का क्रैश कोर्स लाया गया था, उसमें हम 10 दिनों तक छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के आपको क्वेश्चंस देने के लिए बात किए थे। दिए गए हमारा जो पहला क्वेश्चन है उसी पर मैं बात करूंगा इस वीडियो पर। उससे पहले आपको बता देना चाहता हूं कि Udaan IAS Administrative Academy 17 फरवरी CGpsc जो अभी प्रीलिम्स आयोजित हुआ था 12 फरवरी 2023 को, मतलब प्रीलिम्स जो था वो CGpsc 2022 का नोटिफिकेशन था, उसी के क्रैश कोर्स को लेके हम आए हैं MAINS की तैयारी करवाने के लिए। हमारे दोनों ब्रांच में यह कक्षाएं प्रारंभ हो चुकी है 17 फरवरी से। MAINS क्रैश कोर्स है ये। इसमें हमने बोला था कि हम आपको छत्तीसगढ़ के क्वेश्चंस देंगे, दिया जा चुका है क्लास में क्वेश्चन, उसी क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन मैं आपके लिए लेके आया हूं। आप चाहते हैं अगर इस बैच को ज्वाइन करना तो ज्वाइन कर सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन ये दोनों मोड पर अवेलेबल है। साथ ही में आपको रिकॉर्डेड वीडियो के साथ साथ पीडीएफ नोट्स भी दिया जाएगा जो क्लास में चलेंगी। तो आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं हमारे इन दिए गए नंबरों पर। इसके अलावा Udaan IAS Administrative Academy शिक्षक भर्ती को ध्यान में रखते हुए एक ऑफलाइन ऑनलाइन बैच लेके आई है जो कि रिकॉर्डेड होगा। और इस बैच की खासियत यह है कि आपको प्रत्येक क्लास का पीडीएफ नोट्स भी प्रोवाइड किया जाएगा, न्यूनतम फीस पर यह अवेलेबल है। और यह कक्षाएं जो है हेड ऑफिस हमारे मेन ब्रांच में होगा। समय है इसका 5:30 टू 8:30 पीएम। शिक्षक भर्ती का एक नया बैच है जो आज शुरू हो रहा है 20 फरवरी को। तो आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं हमारे नीचे दिए गए नंबर पर। इसके अलावा Udaan IAS Administrative Academy जो एसआई प्रीलिम्स हुआ था उसकी MAINS की तैयारी की कक्षाएं चलाई जा रही है, चला ही रही है, जिसमें सुबह शाम क्लासेस हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे कॉन्टेक्ट नंबर पर संपर्क कर सकते हैं बैच को ज्वाइन करने के लिए। दोनों बैचेस रनिंग है, सुबह हो चाहे शाम हो, ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, रनिंग है। CGpsc MAINS क्रैश कोर्स भी और एसआई MAINS का बैच भी। मैं वो क्वेश्चन पर जिक्र कर रहा हूं जो आपको दिया गया था। छत्तीसगढ़ में टीन अयस्क का वितरण समझाइए, महानदी के प्रवाह क्षेत्र के अंतर्गत कौन-कौन से जिले शामिल हैं, छत्तीसगढ़ के पाट प्रदेश का विस्तार समझाइए, छत्तीसगढ़ में स्थापित जल विद्युत परियोजना उनकी क्षमता लिखिए। दो अंक का यह प्रश्न है। अब मैटर ये करता है, आप जहां तक संभव हो, अगर दो अंक का प्रश्न है तो अब तक जो MAINS हुआ है उसके आधार पर मैं बात करूं तो दो अंक के प्रश्न में आपको चार लाइन मिलेंगे।
और चार लाइन मिलेंगे तो अधिकतर क्वेश्चंस को आपको जहाँ तक हो सके संभव पॉइंट टू पॉइंट लिखना है। कहने का मतलब जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है वही आंसर आपको देना है, और पॉइंट में दे सके तो ज़्यादा उचित है। जैसे यहाँ पर मैं बात करूँ छत्तीसगढ़ में टीन अयस्क का वितरण, तो आप अच्छे से जानते हैं कैसेटेराइट अयस्क और धातु के रूप में हमको टीन मिलता है। तो टीन अयस्क का वितरण मतलब कैसेटेराइट को पूछा जा रहा है। लिखेंगे कैसे आप इसको, तो मैं पहले ही बोल रहा हूँ कि आपको चार लाइन में मेंशन करना है। चार लाइन में क्या मेंशन करेंगे, तो टीन अयस्क का वितरण पहला आप दे सकते हैं दंतेवाड़ा। हमारे यहाँ दो ही जिला में टीन मिलता है, दंतेवाड़ा है, एक लाइन में ये बता दें और एक लाइन छोड़ दें, उसके बाद लिख दे सुकमा। आप क्यों छोड़े तो उसके लिए नाम बता रहा हूँ आपको। दंतेवाड़ा में कहां कहां से मिलता है, तो सबसे बड़ा स्टोरेज हमारे यहाँ कटे कल्याण, पाड़ापुर, बचेली, नरेली, ये सब दंतेवाड़ा के टीन अयस्क का क्षेत्र है। वहीं सुकमा में बेरीकुपली, कच्चीरास, चिउरवाड़ा, चीतलनार, मुंडपाल, गोविंदपाल तथा तोंगपाल है। आप ये नाम सीधा लिख सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन दो नंबर का है, पॉइंट में लिखिएगा। दो जगहों से हमको मिलता है टीन का अयस्क, एक दंतेवाड़ा जिला दक्षिण बस्तर और दूसरा सुकमा है। ठीक, दूसरा प्रश्न था इसमें दो अंक का, महानदी के प्रवाह क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन से जिले शामिल होते हैं। अब महानदी प्रवाह क्षेत्र की बात हो तो सीधा जिला के नाम लिखना है, या तो आप साइड हेडिंग दे सकते हैं शामिल जिले, या तो सीधा नाम लिख सकते हैं, आपकी मर्जी। शामिल जिले भी लिख सकते हैं जैसा भी है कि महानदी प्रवाह क्षेत्र में कौन कौन से जिले शामिल होते हैं, तो शामिल जिलों में आएगा पहला तो आएगा क्या, कौन सा जिला आएगा। अब बहुत सारे महानदी प्रवाह क्षेत्र के जिले बोल रहे हैं तो बहुत बड़ा इसका एरिया है, ठीक, बहुत सारे जिले इसमें शामिल होंगे। अगर आज के डेट में मैं बात करूँ तो पूरा रायपुर संभाग के पाँचों जिला, इसके अलावा दुर्ग संभाग के पूरे सातों जिला, बिलासपुर संभाग के पूरा आठों जिला, मतलब पूरा बीस जिला तो बीच का है ही। इसके अलावा ऊपर का जिला है मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, कोरिया, सरगुजा, जशपुर, ये पूरे जिले आएँगे ही। नीचे से दो जिला आता है कोंडागांव और कांकेर, तो मेन मेन जिला को मैं लिख रहा हूं। इसमें शामिल जिलों में अगर देखा जाए तो आप जो याद हो वो लिख सकते हैं, रायपुर, धमतरी, महासमुंद, सब जिला लिख सकते हैं ना, आपकी मर्जी है। मैं बता दे रहा हूं कि ये जिला शामिल है, लिख सकते हैं इसमें आप बिलासपुर डिवीजन का बिलासपुर, रायगढ़, कोरबा, जांजगीर चांपा, सक्ती, गौरेला, पेंड्रा, मरवाही, जो भी लिखना चाहें आप। दुर्ग डिवीजन से दुर्ग, राजनांदगांव, कबीरधाम, बेमेतरा, बालोद, मोहला, मानपुर, अंबागढ़ चौकी, खैरागढ़, छुई खदान, गंडई। फिर लिख सकते हैं इसमें आप नीचे का जिला कांकेर, कोंडागांव। ऊपर से जिला लिख सकते हैं आप क्या, सरगुजा, जशपुर, कोरिया, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, सब जिले लिख सकते हैं। मैं आपको कुछ मुख्य जिले लिख दिया हूं जो उस क्वेश्चन का रिक्वायरमेंट था। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो प्रश्न था छत्तीसगढ़ के पाट प्रदेश का विस्तार समझाइए। अगर आप पाट प्रदेश या पाट क्षेत्र का विस्तार आप देखेंगे तो सबसे पहले तो बताना है आपको, अगर एरिया पता है तो एरिया, परसेंट पता है तो परसेंट बता सकते हैं। प्रदेश का सबसे छोटा छोटा भौतिक विभाग है, लिख सकते हैं विस्तार, विस्तार लगभग five point four point five nine percent, चार दशमलव पांच नौ प्रतिशत है, area six two nought eight है। आप ये तो लिख सकते हैं विस्तार है। अब ये कहाँ है, शामिल जिले लिख सकते हैं विस्तार के बाद कौन कौन से जिले इसमें शामिल होते हैं, तो शामिल जिले, शामिल जिले तो कौन कौन सा जिला, सरगुजा, बलरामपुर, पूरा नाम लिख सकते हैं बलरामपुर, रामानुजगंज। फिर आप इसमें लिख सकते हैं वो है बलरामपुर, रामानुजगंज, सरगुजा और जशपुर, जशपुर। फिर इसके बाद आप बता सकते हैं इसकी स्थिति, विस्तार बता ही दी है, स्थिति पर थोड़ा सा जिक्र कर लेंगे। स्थिति तो बता सकते हैं कि ये छत्तीसगढ़ का उत्तर पूर्व हिस्सा है, ये बोल सकते हैं आप, उत्तर पूर्वी हिस्सा पर इसका विस्तार है, उत्तर पूर्वी हिस्सा पर विस्तृत या फिर फैला हुआ है, ये लिख सकते हैं आप इस क्वेश्चंस में। या तो सीधा आप वर्डिंग समझे तो लिख सकते हैं ऐसा कि वर्तमान छत्तीसगढ़ के सरगुजा क्षेत्र के सरगुजा, जशपुर, राम, बलरामपुर, रामानुजगंज जिला के चार दशमलव पांच नौ, चार दशमलव छह परसेंट एरिया में इसका विस्तार है, ऐसा भी लिख सकते हैं आप। वर्डिंग कई हो सकते हैं, मैं एक आपको बता दिया हूं फॉर्मेट, ऐसा लिख सकते हैं आप। छत्तीसगढ़ में स्थापित जल विद्युत परियोजना उनकी क्षमता। अब जल विद्युत परियोजना की बात हो रही तो चार ठो जल विद्युत परियोजना है। अब चार लाइन है तो चारों लाइन में एक एक लाइन में लिखेगा आप। जल विद्युत परियोजना, प्रदेश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना हसदेव बांगो, हसदेव बांगो जल विद्युत परियोजना।
हसदेव बांगो जल विद्युत परियोजना, ब्रैकेट में लिख सकते हैं आप मिनी माता। अब सबसे बड़ा है बोल रहा हूं तो इसकी पोटेंशियल लिख दीजिए 120 मेगावाट। स्पेस है आपके पास तो लिख दीजिए आप 40 40 मेगावाट के तीन यूनिट है। ईयर लिख दीजिए 1994 95। दूसरा दूसरा है वो है आपका गंगरेल, रविशंकर लिख सकते हैं आप। इसकी क्षमता जो है वो है 10 मेगावाट, 10 मेगावाट क्षमता है। 2.5 मेगावाट के चार यूनिट लिख सकते हैं 2004। तीसरा लिख सकते हैं कोरबा पश्चिम लघुत्तर, कोरबा पश्चिम लघुत्तर माचाडोली भी लिख सकते हैं, कोरबा पश्चिम ना लिख के माचाडोली लघुत्तर परियोजना। इसकी क्षमता की अगर बात किया जाए तो 1.7 मेगावाट इसका पोटेंशियल है, 1.7 मेगावाट, थ्री जीरो पॉइंट एट फाइव मेगावाट के दो यूनिट। कहने का मतलब ये जो शुरू हुआ है 0.85 का एक यूनिट 2003 में शुरू हुआ है और दूसरा यूनिट जो है वो 2009 में शुरू हुआ है। फिर चौथा लिख सकते हैं आप क्या, सिकासार, जो गरियाबंद जिला में, परी नदी में, परी परियोजना जिसको बोलते हैं, सिकासार प्रोजेक्ट। इसका पोटेंशियल की अगर बात किया जाए तो सात मेगावाट इसकी क्षमता है, सात मेगावाट, 3.5 मेगावाट के दो यूनिट और शुरू हुआ है 2006 में। ये जल विद्युत परियोजना का थोड़ा सा डिटेल है, लिख सकते हैं आप ऐसा। फिर अगर बात किया जाए आगे, प्रश्न है चार अंक में दिया हुआ है, चार अंक कहने का मतलब आपको लिखना पड़ेगा सात लाइन, सात लाइन लगभग यहां पर आपको राइटिंग करनी पड़ेगी। दो प्रश्न दिया गया था आपको। बोधघाट बहुउद्देशीय परियोजना पर टिप्पणी लिखे। देखिए बोधघाट बहुउद्देशीय परियोजना, सबसे पहले तो ये जानना है इसकी स्थिति है कहाँ, फिर दूसरा जानना है किस नदी पर है, मतलब कोई ना परियोजना है तो कोई ना कोई नदी का ही पानी का, पानी को ही संग्रहित किया जा रहा होगा। फिर जानना है आपको कि इससे लाभान्वित जिला। अब जनरली हमारे यहाँ जो भी परियोजना बनाई जाती है तो कुछ ना कुछ ऑब्जेक्ट रखा जाता है कि उससे सिंचाई जल की आपूर्ति की जा सके। तो लाभान्वित जिला हम तीन जिला पढ़ते हैं, बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा। फिर आपको जानना है इसमें जल विद्युत उत्पादन का भी लक्ष्य है, जल विद्युत उत्पादन का भी लक्ष्य। मैं आपको बता दूं तो ये परियोजना अभी धरातल में नहीं है ना रे भाई, प्रस्तावित है, ये प्रपोज्ड है।
तो इसको आप लिखेंगे इन पॉइंट्स के आधार पर। मैं आपको एक ऑथेंटिक सोर्स दे रहा हूँ जहाँ से आप आराम से लिख सकते हैं। क्या है वो ऑथेंटिक सोर्स? तो जनसंपर्क विभाग के द्वारा एक पब्लिश किया गया था। जब ये परियोजना चल रहा था करंट में तो जनसंपर्क विभाग ने पब्लिश किया था। देखिए, तो आप इसको लिखेंगे कैसे, पहले जो बताया उस आधार पर इसको लिख सकते हैं। दूसरा कहानी मैंने आपको क्या बताया कि आपको दंतेवाड़ा, सुकमा और बीजापुर जिला को ये सिंचाई सुविधा मुहैया कराएगा। तो इसके बनने से क्या प्रोग्रेस होगा, ये आंकड़ा मैं आपको बता रहा हूं। जो जनसंपर्क विभाग के लिए बोधघाट परियोजना के लिए एक ऐसा पीडीएफ जारी किया गया था, उसी से कहानी है। तो प्रारंभिक तौर पर दंतेवाड़ा जिला में सिंचाई में लगभग सड़सठ परसेंट लिख सकते हैं आप, लगभग साढ़े साठ प्रतिशत सुकमा जिला का सिंचाई क्षमता बढ़ेगी और लगभग अड़सठ अड़सठ दशमलव सात या उनहत्तर परसेंट बोल सकते हो बीजापुर जिला में सिंचाई क्षमता बढ़ जाएगा। ये बोल इस परियोजना के पूर्ण होने पर यह बढ़ जाएगी। इसके अलावा ये बताता है कि इस परियोजना के माध्यम से लिखा हुआ इस सिंचाई परियोजना से दंतेवाड़ा, बीजापुर, सुकमा जिलों में नहरों के माध्यम से तीन लाख छियासठ हजार पांच सौ अस्सी हेक्टेयर में सिंचाई के लिए जल आपूर्ति होगी। इसमें लिफ्ट इरिगेशन को भी शामिल किया गया है। लिफ्ट इरिगेशन मतलब यहाँ के पानी को अन्य जिलों तक भी पहुंचाया जाएगा। बस्तर के शेष जिलों, उस क्षेत्र में अन्य जिले वहां पर भी निस्तारी की पानी की मुहैया कराने की व्यवस्था है इसके दौर इसके तहत। फिर दिया गया है कि दंतेवाड़ा के इक्यावन गांव, बीजापुर के 218 गांव और सुकमा के 90, इस प्रकार कुल तीन सौ उनसठ गांव लाभान्वित होंगे। आंकड़ा आप, आपको यूज करना पड़ेगा इसके लिए थोड़ा बहुत। तीनों जिलों में खरीफ के लिए एक लाख इकहत्तर हजार पचहत्तर हेक्टेयर, रबी में एक लाख इकतीस हजार पचहत्तर हेक्टेयर तथा गर्मी में चौसठ चौसठ हजार चार सौ तीस हेक्टेयर, इस प्रकार कुल तीन लाख, वही जो आपको बताया ये सब चीज होगा। और पूर्ण रूप से और चौदह गांव आंशिक रूप से इसके डुबान में आएँगे। ये परियोजना अभी बना नहीं है, मैं पहले ही आपको बोल रहा हूं, ये परियोजना बनेगी तब इसकी स्थिति होगी। फिर आप इसमें लिखेंगे वही जो इसके निर्माण के पश्चात क्या स्थिति होगा, और थोड़ा सा ये डिटेल दिया हुआ है कि बोधघाट की स्थिति का है लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड में, जल ग्रहण क्षेत्र कितना है तो वो पंद्रह हजार दो सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर है। पूर्ण जल भराव स्तर तो मिलियन घन मीटर इसमें मतलब मीटर उसमें पानी आ सकता है। जल भराव का जो क्षेत्र है वो अधिकतम जल भराव का क्षेत्र है चार सौ छियासठ दशमलव आठ मीटर, और ये मेन है उपयोगी जल भराव क्षमता तीन हजार सात सौ पंद्रह दशमलव चार मिलियन घन मीटर। तो थोड़ा बहुत आंकड़ा का उपयोग करते हुए आप इस क्वेश्चन को लिख सकते हैं। मैंने क्वेश्चन पर ज्यादा उसमें लिखने के लिए नहीं बताया आपको, वहां पर लिख के नहीं बताया हूं आपको, ये पीडीएफ दिखा दिया, आप वहां से कुछ कुछ चीजें मेंशन कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ में पाई जाने वाली मिट्टी एवं उनके विस्तार पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। देखिए इसको भी मैं आपको लिख के नहीं बता रहा हूं, ओरली बता रहा हूं। छत्तीसगढ़ में पाई जाने वाली मिट्टी, तो आप सबसे पहले उन पांच मिट्टियों के बारे में तो जान ही रहे होंगे। अब आपको इसको लिखना कैसे है, क्वेश्चन था ये आपका, उनके विस्तार पर टिप्पणी कीजिए। तो एक एक करके आप डील करिएगा। पांच मिट्टी है तो पहला नाम तो आपको पता ही होगा, लाल पीली मिट्टी।
छत्तीसगढ़ के सर्वाधिक क्षेत्रफल में इसका विस्तार है। बता सकते हैं मुख्य रूप से जो आपका छत्तीसगढ़ का मैदानी भूभाग है उसमें मुख्य रूप से विस्तृत है। दूसरा, एक लाइन छोड़ दे रहा हूं, दो लाइन में मेंशन हो जाएगा वो। फिर दूसरा लिखना है लाल रेतीली, दूसरा छत्तीसगढ़ की प्रमुख मिट्टी है जो सर्वाधिक क्षेत्रफल में फैली हुई दूसरा, और इसका मुख्य रूप से विस्तार दंडकारण्य क्षेत्र में है। फिर लिख सकते हैं आप तीसरा, वो है लाल दोमट, लाल दोमट मिट्टी, इसका विस्तार मुख्य रूप से दंडकारण्य क्षेत्र में मिलेगा, दंतेवाड़ा, कोंटा, जगदलपुर क्षेत्रों में है। फिर चौथा आप लिखेंगे काली मिट्टी, छत्तीसगढ़ की सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी, जो कि छत्तीसगढ़ के मैदान के जो आपका महानदी शिवनाथ का दोआब महानदी पार का सकरा मैदान है, इन क्षेत्रों में इसका विस्तार, साथ ही सरगुजा, रिहंद, कन्हर बेसिन क्षेत्रों में है। और पांचवा लिख सकते हैं आप लेटेराइट मिट्टी। आपके पास इसके स्थानीय नाम पीएच वैल्यू लिखने के लिए ऑप्शन नहीं है भाई, क्योंकि चार नंबर का प्रश्न है, सात लाइन मिलेगा, थोड़ा थोड़ा लिखेंगे तो लिखा जाएगा। ऐसे तो बहुत सारी कहानियां हैं। आठ अंक में आपको प्रश्न पूछा गया है, छत्तीसगढ़ में ताप विद्युत संयंत्रों की संभावना पर प्रकाश डालिए। ताप विद्युत संयंत्र, आपको पता होगा कि छत्तीसगढ़ की जो विद्युत उत्पादन क्षमता है कितना, उनतीस चौरासी दशमलव सात मेगावाट, इसमें से अकेले 2840 मेगावाट जो है वो है आपका क्या, थर्मल। अब थर्मल है तो हमारे यहां आप बता सकते हैं कि ऊर्जा का प्रमुख साधन है ताप विद्युत। अब संभावनाएं क्या है, तो आप फिर इसको जोड़ेंगे इसके कच्चे पदार्थ से, क्योंकि ताप विद्युत परियोजना जो हमारे यहाँ है वो पूरा कोल बेस्ड है, और छत्तीसगढ़ कोयला संसाधन संपन्न राज्य है, जहां पर आप बोल सकते हैं जो मिनरल ईयर बुक 2020 का जो प्रतिवेदन प्रकाशित हुआ है उस आधार पर उनहत्तर हजार चार सौ बत्तीस लगभग मिलियन टन हमारे यहाँ क्या है, कोयला है, जो कि पूरे भारतवर्ष का बीस दशमलव एक आठ प्रतिशत है। तो आप बता सकते हैं कि छत्तीसगढ़ कोल संसाधन संपन्न राज्य है, और छत्तीसगढ़ के ऊर्जा में मुख्य रूप से वो योगदान किसका है, ताप विद्युत का है, जो कि कोल बेस्ड है। तो संभावनाएं क्या है, इतना ऊर्जा संसाधन है, सबसे अधिक ऊर्जा में इसका कंट्रीब्यूशन है, शेयर है, तो आप बोल सकते हैं कि इसकी अपार संभावनाएं हैं, और निवेश की भी अपार संभावना है, साथ में उत्पादन की भी अपार संभावनाएं है। और ये हमारे यहाँ वर्तमान में ऊर्जा का सर्वप्रमुख साधन भी है, और पॉपुलेशन के ग्रोथ के साथ, वृद्धि के साथ साथ, समय के साथ साथ ऊर्जा की मांग भी बढ़ते चली जा रही है। तो ऊर्जा उत्पादन में इसके अलावा आप बोल सकते हैं, सीएसपीजीसीएल के वेबसाइट अगर देखे होंगे तो एक्स्ट्रा लिखना चाहते हैं तो प्रस्तावित परियोजना को भी लिख सकते हैं कि कौन कौन सी थर्मल पावर प्लांट सीएसपीजीसीएल की क्या है, प्रपोज्ड है।
जो ताप विद्युत ऊर्जा को बढ़ाना चाह रहे। कुछ नहीं सुने होंगे तो सुने होंगे आप एनटीपीसी, तीन एनटीपीसी है। एनटीपीसी एक अपना जो लारा वाला एनटीपीसी है वो अपना क्षमता बढ़ा रही है, 1600 से 3200 मेगावाट क्षमता करने वाली, वो भी लिख सकते हैं आप इसके महत्व को बताते हुए। तो आप इसमें मेंशन कर सकते हैं थोड़ा सा इसका कंट्रीब्यूशन कितना है टोटल एनर्जी प्रोडक्शन में, फिर छत्तीसगढ़ कोयला का स्टेटस क्या है, फिर उसके हिसाब से फिर आप कंक्लूड करिएगा, निष्कर्ष निकालिएगा कि क्या लिखना है। एक प्रश्न था पंद्रह अंक में लगभग उन्नीस लाइन आपको मिलेगा, उसके लिए लगभग बारह लाइन मिलेगा भाई, आठ अंक वाले। छत्तीसगढ़ में स्थापित एवं निर्माणाधीन वृहद सिंचाई परियोजना, स्थापित आठ वृहद परियोजना वर्तमान में है, निर्मित है, निर्मित बोले या स्थापित बोले, निर्माणाधीन है वो चार है। सबसे पहले तो आपको आठ और चार पता होना चाहिए, तब काम बनेगा। अब आप मान लीजिए एक एक करके डिटेल में लिख रहे हैं तो पहले निर्मित या स्थापित वृहद परियोजना, तो पहले वृहद परियोजना पता होना चाहिए आपको। वृहद परियोजना वह परियोजना जिसकी सिंचाई क्षमता दस हजार हेक्टेयर से अधिक हो, वृहद परियोजना है। तो आठ परियोजना कौन कौन सी है, तो आप जानते होंगे आठ परियोजना कौन कौन सी है। बिलासपुर डिवीजन में तीन बड़ी परियोजना है, एक का नाम है वो है मुंगेली का मनियारी या जिसको बोलते हैं खुड़िया, दूसरा नाम है बिलासपुर का वो खारंग खूटा घाट, तीसरा नाम है कोरबा का मिनी माता। ये तीन निर्मित में बोल रहा हूं, निर्माणाधीन नहीं बोल रहा हूं, अभी निर्मित की बात कर रहा हूं। फिर आना है आपको कहा, दुर्ग डिवीजन। दुर्ग डिवीजन में एक है तांदुला, हो गया कितना, चार। अब चार बचा, चार रायपुर डिवीजन का है। नाम सुने होंगे आप, सीका सार, कोडार, जोक व्यपवर्तन और महानदी परियोजना समूह। जोक व्यपवर्तन बलौदा बाजार भाटापारा में है, कोडार महासमुंद में है और सीकासार जो है वो गरियाबंद में है। ये आठ और महानदी परियोजना समूह, ये ग्रुप है चार परियोजनाओं का, इन सबको मिला के बोलते हैं क्या, वृहद परियोजना। आठ वृहद परियोजना है। अब चार निर्माणाधीन परियोजना कौन कौन से हैं, तो चार निर्माणाधीन परियोजना में धमतरी में एक नाम है सोंढूर, निर्माणाधीन है सोंढूर। प्रतिवेदन के आधार पर जल संसाधन विभाग के और आर्थिक सर्वेक्षण के हिसाब से निर्माणाधीन चार परियोजना में एक है वो है आपका धमतरी का सोंढूर। दूसरा जो निर्माणाधीन है वो है समोदा, रायपुर का समोदा, दूसरा निर्माणाधीन है। तीसरा निर्माणाधीन है बिलासपुर का अरपा में भैंसाझर, कोटा के पास। और चौथा है वो है आपका केलो नदी में केलो प्रोजेक्ट, दिलीप सिंह जूदेव बोलते हैं। चार ये परियोजना निर्माणाधीन है। अब इसमें लिखना क्या है, तो अब ये तो बता दिए कि आठ वृहद परियोजना, इसी आठ के साथ साथ आपको बताना है कि छत्तीसगढ़ की ये आठ परियोजनाओं की लगभग जो सिंचाई क्षमता है वो दस लाख, साढ़े दस लाख, दस लाख बयालीस हजार हेक्टेयर है लगभग।
और जो निर्माणाधीन है, जो बन रहा है चार परियोजना, उसकी सिंचाई क्षमता जो है वो एक लाख से अधिक है। इस प्रकार अगर ये कुल बारह परियोजना को ले लिया जाए, आठ निर्मित है और चार निर्माणाधीन है तो लगभग हमारी सिंचाई क्षमता ग्यारह लाख हेक्टेयर हो जाएगी। तो वो आप बताते हुए चल सकते हैं। दूसरा आप बता सकते हैं कि इसकी जल भराव क्षमता कितनी कौन कौन से जिलों से इसको पानी मिलता है। तो कैचमेंट एरिया के हिसाब से कौन कौन से जिले इससे लाभान्वित हो रहे हैं, ये भी आप बता सकते हैं। तो कुछ आंकड़ा मैंने यहाँ पर लिखा है जो आपको समझ आए थोड़ा सा। आठ जो बृहद परियोजना है, इनकी जो सिंचाई क्षमता है, दोनों सीजन ना, खरीफ और रबी, दस लाख बयालीस हजार नौ सौ अंठावन हेक्टेयर यूनिट है इसका हेक्टेयर। जो चार निर्माणाधीन परियोजना है, उसकी सिंचाई क्षमता एक लाख चौदह हजार दो सौ अस्सी हेक्टेयर। इस प्रकार अगर ये चारों बन गया तो टोटल छत्तीसगढ़ की सिंचाई क्षमता इन वृहद परियोजनाओं के माध्यम से होगी ग्यारह लाख संतावन हजार दो सौ अड़तीस हेक्टेयर। अगर जल भराव क्षमता की बात किया जाए तो आठ वृहद परियोजनाओं की जल भराव क्षमता है पांच हजार पंचानवे दशमलव पांच छह मिलियन घन मीटर, मिलियन क्यूब मीटर एमसीएम का मतलब है। और चार जो निर्माणाधीन है उसका है two sixty three point seven four million cube metre. तो आप मेंशन कर सकते हैं निर्मित और निर्माणाधीन परियोजना। लाभान्वित जिला लिखना चाहते हैं तो लाभान्वित जिला भी लिख सकते हैं, कौन कौन से जिला को इससे पानी प्राप्त होता है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में यह नहीं पूछा गया है, थोड़ा सी चर्चा करना था आपको। क्वेश्चन था ये आपका, छत्तीसगढ़ में स्थापित निर्माण विभिन्न परियोजना पर टिप्पणी कीजिए। तो आप थोड़ा सा पहले स्थापित परियोजना के बारे में बता देंगे, फिर निर्माणाधीन परियोजना के बारे में बता देंगे, जल भराव क्षमता कितनी है, कितना उसका सिंचाई क्षमता है, फिर उसके बाद जिला का नाम लिख सकते हैं आप। जैसे मैं बात करूं एग्जाम्पल के रूप में तो देखेंगे आप किसको, मनियारी को, मनियारी प्रोजेक्ट, मनियारी प्रोजेक्ट है मुंगेली में। मुंगेली मोटा मोटा ज्यादा कुछ नहीं याद आएगा तो जो जिला जहां है वही लिख सकते हैं कि मुंगेली जिला को इससे क्या मिलेगा, सिंचाई की सुविधा मिलेगी। और ये केवल सिंचाई की सुविधा वाली नहीं है, निस्तारी के लिए भी पानी इसके माध्यम से दिया जाएगा। तो आप बोलेंगे सिंचाई के साथ साथ आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों को निस्तारी का पानी भी अवेलेबल कराया जाएगा। तो आप इन क्वेश्चंस को इस प्रकार से फॉर्म कर सकते हैं। जैसे पहला लिखेंगे आप निर्मित, फिर निर्माणाधीन का डिटेल देंगे। तो ये था आपके पहले क्लास में जो आपको छत्तीसगढ़ के क्वेश्चंस दिए गए थे रिटर्न करने के लिए, प्रैक्टिस के लिए, तो आप लिखे होंगे जरूर, आशा होगा मेरे को। और नहीं लिखे होंगे तो थोड़ा सा एक बार जो हमारे क्लास ज्वाइन किए हैं वो लिखने की कोशिश करिए और दिखाइए आप, और जो लिख रहे होंगे वो लिखते चलिए। आगे आपको क्वेश्चन और मिल गया होगा, उस पर हम चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।